नमस्कार ये पांच आदते आपकी बहुत जल्दी आपको बुड़ापे की ओर ले जाती है आपको पता ही चलता है और बहुत कम उम्र में आपके चेहरे पर बुड़ापा जलबने लग जाता है यहाँ पे काले काले गेरे हो जाते है और जब आप यहां पे आपके गाल बिल्कुर अंदर बेट जाते हैं और चेरा एकदब ऐसा हो जाता जैसे कि आप 40 साल के उमर में 60 साल के जैसे रखते हैं अगर आप चाहते हो कि आपका बुड़ावा जल्दी आने से रोकती है पांच आददें आज से अभी से रोक दे वरना आप इस भाग दोड़ बड़ी जिन्दगी में दोड़ते दोड़ते बहुत जल्दी पुड़े हो जाओगे इस्ट्रेस इस्ट्रेस आज हर किसी के जियोन में ऐसा गुल गया है कि मतलब जैसे पानी में रंग गुल जाता है ना इसे इस्ट्रेस हर इंसान के जियोन में गुल गया है इंसान इस बाग दोड़ बड़ी जिन्दगी में अपने लिए जीना भूल गया है आज पेसे की चाहत में वो अपने सरीर को समय देना भूल गया है और इतना ज़्यादा इस्ट्रेस रखने लगा है ना कि तरह तरह की भुमारियों उसके अंदर घर गए आज बिजनिस में सपलता नहीं मिलती है तो इस्ट्रेस आता है कहीं अगर ओपिस में कुछ काम नहीं होता है बोस डाटता तो इस्ट्रेस आता है हर तरह से इनसान के जीएं में स्ट्रेस गुल गया है बढ़ने साल दो साल तीन साल रेगुलर इंसान इस्ट्रेस लेता रहता है तो इसके सरी से जलगता है वह इस्ट्रेस तब लोग कहते हैं क्या हुआ तेरे को तु ऐसा क्यों दिख रहा है तो उसका जवाब कुछ नहीं होता है क्योंकि उसको पता है कि वो कितना स्ट्रेस लेता है आज की बात दोर बरी जिन्दगी में इंसान एक नीन का भी स्ट्रेस से बहुत बड़ा गहरा समंद है जब आपके दिमाग में तनाव को इस्ट्रेस हो तो आपको नीन नहीं आएगी आप गहरी नीन नहीं ले सकोगे एक स्वस्थ इंसान को कम से कम छे गंटे नीन लेनी चाहिए और वो भी बड़पूर नीन और इस्ट्रेस और तनाव वला इंसान क्या करता है नीन बराबर नहीं लेता है अगर वो छे गंटे की नीन भी लेता है तो बीच बीच में उसकी नीन खुल जाती है तनाव और इस्ट्रेस के कारण और जब तनाव और इस्ट्रेस के कारण जब नीन बराबर नहीं होती है न तो इनसान दिन बर ठका ठका मैसूस करता रहता है और जब एक दो दिन जब दो साल तीन साल और चार साल और पांस साल जब इसे निकलते जाते ना, तो उसके चेहरे पर वो तकान, वो नीद जलकने लग जाती है, उसका चेहरा, उसका सरील काम आने लग जाता है, क्यों? क्योंकि वो परियात नीद नहीं लाता है, थर्ड, खराप डाइट, आज की बाग दोड बरी जिनके में इंसान खाना खाना तो भूली गया है, सुबह जल्दी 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 ओपिस जाता है, और ओपिस जाने के चकल में नास्ता करता है या ना करता है, बराबर भी जल्दी बाहर निकल जाता है, जब ओपिस जाता है, तब वहां पर भी मोस्की डार्ट मिलते हैं, और ओपिस के अजलत रुके का होते हैं करते हैं फिर वापी दिन में लंच होता हैusion छों में पुपता वर अपने काम क्रने के चक्र में लंच भी करता है what is this क्या कर रहे हो आप वह सब कुछ तो आप अपने सरीर के कर रहे हो और जब टाइम नहीं मिलता है ना जब कहीं खाने का टाइम नहीं मिलता तो लोग क्या करते हैं फास्ट फूट खा लेते हैं प्रोसेश फूट खा लेते हैं या फिर फैटी फूट खा लेते हैं उससे क्या होता है आपका सरीर एक दिन जवाब दे जाएगा आप जब अपने शरीर के लिए प्रिया़त खाना नहीं खाओगे ना और सानती से खाना नहीं खाओगे ना तो आपका सरीर कम से कम दो, तीन, चार साल, पांस साल बाद ज्वाब देगा आपको विक्नेस आने लग जैगी आपको चक्कर आने लग जैगे और आपके सरीर में बहुत जल्दी बुड़ाबा जलगने लग जाएगा आप यह सब किस लिए कर रहे हो आप अपने सरीर के लिए तो कर रहे हो अपने परिवार के लिए तो कर रहे हो जब आपका सरीरी स्वस्त नहीं रहेगा तो यह सब किस काम का आज की बाग दोर बड़ी लाइफ में जिनकी इनसान ऐसा जी रहा है कि उसकी लाइफ तो एक्टिव रही नहीं है सुबह बाग दोर उपीस जाता है, वहाँ पे बेट जाता है, शाम को गर आता है, वहाँ पे भी एक्टिव रहता है इनसान का सरीर जितना ज्यादा एक्टिव रहता है ना, उतना ज्यादा उस इनसान का सरीर चलता है और आप अपने सरीर को जितना ज्यादा आराम दोगे ना, उतना ज्यादा आपको नुक्सान जेलना पड़ सकता है सरीर को जितना ज्यादा उप्योग में लोगे न हम उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा जब आप शरीर को अराफ देने लग जाओगे तो दीरे दीरे तीरे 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 मोटापे की बिमारी है वी-पी, सूगर तीरे तीरे की बिमारी आपको लग जाएगी और आपको पता ही नहीं चलेगा और उन बीमारियों के घर से आप वो जल्दी बूड़े लगने लग जाओगे हैं फिप्थ स्मोकिंग एंड्रिंकिंग आज के लोग वरतमान में इस्ट्रेस एंजाइटी को दूर करने के लिए क्या करते हैं यह टो स्मोकिंग करते हैं यह ढूंकिंग करते हैं या तंबाकू लेते हैं यह सिगरेट लेते हैं क्या करते हैं थोड़े समय के लिए तो छलो ठीक है उनकी एंजाइटी और उनके स्ट्रेस दूर जाएगा लेकिन फिर वापिस वही तनाव इसको गेर लेगा तो कभी अपना स्ट्रेस और अपने एंज़ाइटी अपने तनाव को दूर करने के लिए एल्कोहल और स्वोकिंग का सारा ना ले थोड़े समय के लिए तो आपको ये आनाम दे देंगे लेकिन लंबे समय के लिए आपको बहुती नुकसान देंगे आपकी तरहतरकी विमरिये घर कर जाएगे और आपको बहुती जल्दी आपके चेरे पे आपके सरीड में बुड़ा प्ता जलने को लग जाएगा आप समय से पहले बुड़े हो जाओगे इसलिए ये पांस तरह की आदते हो सके तो आज अभी से छोड़ दे वरना वो जल्दी आपके सरीर में बुड़ा पर जलने लग जाएगा और आप 40 के उमर में 60 के लगने लगोगे इसे के साथ आज यहीं मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और मेरे चैनल को सबस्काइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहें